है अग्या थे देखिए आज हमारे जायज में जो है टेंक क्लीनिंग चल रहा है कि ग्रेब ओल्ड क्लीन कर रहे है कि इसमें जो है कि पानी का पाइप डाल के साफ किया जाता है कि पहले समंदर के पानी से साफ करते हैं और फिर जब समंदर के पानी से साफ हो जाता है फिर फ्रेश वाटर से हम लोग साफ करते हैं हर एक ग्रेब ओल्ड को खोल के इसको साफ सभाई किया जाता है साफ सभाई किने के इसको सुखाय जाता है सुखाने के बाद जो है हम लोग दूसरा समान लेने के लिए दूसरा अनाज लेन निकले लेड़ी है तो ऐसे करके देख सकते हैं आप लोग कैसे हम लोग काम करते हैं और जिंदगी कैसे चलती है देख सकते हैं अप लोग कभी सुख है तो कभी दुख है कभी दूप है तो कभी छाओ है और कभी बरसाथ भी है और कभी तो तुफान भी आपे लेकिन सब कुछ जहलने के बाद सीमेन अपनी लाइफ में आगे बढ़ता रहते हैं और कितने मेंस से जो है काम करता है वो देख सकते हैं दो आदमी जो खीच रहे उसमें से एक इंसान की जो उमर है 59 यह की है तो आप देख सकते हैं कितने मुसीवतों का समना करते हुए फुले समंदर के बीच जो है हम लोग एक दूसरे का साथ देते हुए काम करते रहते हैं औ और अपना दिन वर्तीत करते हैं तो यह थी जिंदगी हमारी बल्क केरियर में दोस्तों मिलते हैं अगले पोर्ट अमेरिका में जल्द ही दूसरे पोर्ट में हम लोग पहुंचेंगे अमेरिका पिछली बार जब हम गए थे अब लगबग हम लोग अमेरिका से निकले थे हमारा जहाज खड़ाता महां पे पुलिस को तैनाद किये गी तो इसके चलते हम लोग जो है वहां का दृष्ट नहीं दिखा पाए और क्यूंकि हालात अभी सही नहीं है दोनों देशों के बीच में हमारे और चीन के बीच में इसलिए दोस्तों मैं दिखा नहीं पाया महां मिलेंगे अमेरिका में यह देखे दूसरा रसी छोड़ दिया जा रहा है दूसरे रसी में अभी जो है नहाने का जो पानी होता यानि जी हां फ्रेश वाटर कहते हैं उससे हम लोग इस ग्रेव होल्ट की साफ सबाई करेंगे टीक है चलते हैं अगले वीडियो में मुलाकात होगी जल से जल्व तब तक के लिए दोस्तों अलविदा फिर मिलते हैं चाइना चाइना से अम लोग जा रहे हैं अमरीका की ओर लगभग पोर्ट्रलेंड के आसपास मिलेंगे हम लोग वाक इस ओके दोस्तों जलते